नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। फ्री वीडियो के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लेना। हमारा फ्री वाला टेलीग्राम ये वाला ग्रुप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा।
Hello students, welcome to Study for Civil Services. 23rd of July 2020 का Current Affairs का ये लेक्चर आप लोग देख रहे हैं और मैं हूं आपका एजुकेटर कमलाक्ष झा। लेक्चर को शुरू करने से पहले मैं आप लोग को बता दूं गाइस कि अगर आप UPSC civil services या किसी भी स्टेट civil services एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो आप इन नंबर्स पर कांटेक्ट करके हमारे पेड कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं। आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग हर प्रकार के पेड कोर्सेज यहाँ पर अवेलेबल हैं। जैसे कि आपने अभी अभी तैयारी करना शुरू किया है तो फुल पेड कोर्स आपके लिए अवेलेबल है, जहां पर आपको कंप्लीट प्रिपरेशन करवाई जाती है, पूरा स्टडी मटेरियल दिया जाता है, वहां पर आपके लिए समय समय पर टेस्ट भी कंडक्ट करवाए जाते हैं। इसके अलावा आपकी तैयारी हो गई है तो आप हमारी टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे आंसर राइटिंग पेड कोर्सेज भी अवेलेबल हैं, तो कंप्लीट आपको जो चाहिए उससे रिलेटेड इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए और पूरी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिल जाएगी। अब समय ना वेस्ट करते हुए लेक्चर को शुरू करते हैं। सो गाइज, इस प्रकार से civil services में हम लोग को जीएस पेपर 1, 2, 3, 4 देखने को मिलता है, तो यहाँ पर हम लोग उसी के अकॉर्डिंग न्यूज़ को भी कवर करते हैं। सबसे पहले पेपर 1 से रिलेटेड टॉपिक्स को हम लोग डिस्कस करेंगे, then we will move on to paper 2, फिर पेपर 3 की न्यूज़ को कवर करेंगे। गाइस, पेपर 1 की पहली न्यूज़ में बात हो रही है ज्योतिराव फूले के बारे में। तो इनके बारे में इसलिए अभी यहाँ पर बात हो रही है क्योंकि महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने क्लेम किया है कि उन्होंने 83% एलिजिबल फार्मर्स जो थे उनके लोन्स वेव ऑफ कर दिए हैं। एक्चुअली यहाँ पर एक स्कीम थी जिस स्कीम का नाम था Mahatma Jyotirao Phule crop loan waiver scheme. इस स्कीम के तहत 17,646 करोड़ रुपए फार्मर्स के लोन्स के वेव ऑफ कर दिए गए हैं। यानी कि फार्मर्स ने जो लोन लिया था तो उनको अब लोन नहीं चुकाना होगा, उनके बिहाफ में सरकार ने उनका लोन जो है वो माफ कर दिया है, ऋण माफ कर दिया है। तो इससे रिलेटेड ये स्कीम थी। इस स्कीम के कुछ की फीचर्स की बात करें तो दिसंबर 2019 में ये स्कीम को लॉन्च किया गया था। इस स्कीम का मेन मकसद यही था कि जितने भी क्रॉप लोन्स हैं किसानों के उसको वेव ऑफ कर दिया जाए। 2 लाख तक के लोन को वेव ऑफ किया जाने का ये स्कीम था। यानी कि एक किसान ने अगर 2 लाख रुपए तक का क्रॉप लोन लिया है, राइट, और ये 1 अप्रैल 2015 से लेकर 31 मार्च 2019 के बीच में लिया था और वो सितंबर 30 2019 तक उस लोन को पे नहीं कर पा रहे थे ड्यू टू वेरियस रीजंस, तो उनके लोन्स को यहाँ पर माफ करने की बात की गई थी। और इसी स्कीम के तहत 83% किसानों के लोन्स जो है वो वेव ऑफ कर दिए गए हैं इस स्कीम के तहत, इसलिए ये टॉपिक न्यूज में थी। बट ये एक स्कीम तो आपने देख ली, यहाँ पर स्कीम के बारे में आपको पता लग गया, बट हम लोग थोड़ी सी बात जो करेंगे वो ज्योतिराव फूले जी के बारे में भी करेंगे। इनका जन्म 1827 में हुआ था महाराष्ट्र के अंदर। इनको महात्मा का टाइटल दिया था 1888 में विट्ठल राव कृष्णा जी वंडेकर के द्वारा, जो कि एक महाराष्ट्रियन सोशल एक्टिविस्ट थे।
इनके कुछ कंट्रीब्यूशन की बात करें हम लोग, सोशल रिफॉर्म और कंट्रीब्यूशंस की ज्योतिराव फूले जी की, सामाजिक सुधार और महत्वपूर्ण योगदान की। तो देखो गाइस, अनटचेबिलिटी जो है उसको खत्म करने के लिए इनके, इन्होंने काफी काम किया था। कास्ट सिस्टम जो था उसके लिए इन्होंने काम किया था। कास्ट सिस्टम जो चल रहा था, आपको पता होगा पहले के समय में बहुत जातिवाद हम लोग को बहुत ज्यादा देखने को मिलता है, तो उसको खत्म करने के लिए इन्होंने काम किया था, योगदान दिया था। इसके अलावा महिलाओं के एम्पावरमेंट के लिए इनका योगदान था, राइट। हिंदू फैमिली लाइफ में रिफॉर्म लाने पर इन्होंने योगदान किया था, कंट्रीब्यूशन दिया था अपना। इनकी वाइफ जो थी उनका नाम था सावित्री बाई फूले। इन दोनों ने मिलकर, ज्योतिराव फूले जी ने और सावित्री बाई फूले जी ने, दोनों ने मिलकर महिलाओं के एजुकेशन के ऊपर बहुत ज्यादा काम किया। इसके साथ साथ इन्होंने ये पहले ऐसे बताया जा रहा है कि पहले ऐसे हिंदू थे, नेटिव इंडियंस थे, जिन्होंने पहला इंडिजीनियस यानी कि पहला इंडिया का ऐसा स्कूल जो कि सिर्फ गर्ल्स के लिए डेडिकेट किया था, वो 1848 में पुणे के अंदर इन्हीं के द्वारा किया गया था। इन्होंने जो अनटचेबल कास्ट के जो बच्चे जो थे गाइस, तो उनके लिए भी स्कूल शुरू किया था। 1863 के अंदर इन्होंने जो ब्राह्मण विडो की जो प्रेग्नेंट महिला है उनके लिए भी इन्होंने एक घर जो है, सेफ प्लेस जो है, सिक्योर प्लेस जो है वो ओपन किया था 1863 में। इवन इन्होंने जैसे कि इन्फेंटिसाइड ना हो, जैसे कि आपको पता है कि पहले के समय पे जो गर्ल चाइल्ड हुआ करती थी उसको मार दिया जाता था या फिर बच्चों को मार दिया जाता था बर्थ होने के बाद या पेट में ही, पता होगा आपको। तो ऐसी स्थिति ना हो तो उसके लिए, या फिर कुछ अनाथ बच्चे होते थे तो उनको मार दिया जाता था कि इनकी कौन देखभाल करेगा, ऐसी स्थिति भी पहले के समय में बहुत ज़्यादा हुआ करती थी, ऐसे क्राइम्स बहुत ज़्यादा हुआ करते थे। तो ऐसे क्राइम्स ना हो तो इसलिए उन्होंने ऑर्फनेज स्कूल भी शुरू किया, या फिर एक ऑर्फनेज एक प्लेस जो है वो धर्मशाला जो है वो अनाथालय जो है वो इन्होंने शुरू किया, राइट। और ये पहले हिंदू, हिंदू थे जिन्होंने इस प्रकार का ऑर्फनेज जो है, अनाथालय जो है वो शुरू किया था, राइट। तो ये चीज़ हम लोग को देखने को मिली। इसके अलावा 1868 के अंदर इन्होंने कॉमन बाथिंग टैंक अपने घर के बाहर बनाया, यानी कि एक ऐसा, ऐसा टैंक जहां पर लोग आकर नहा सकते हैं, वो इन्होंने घर के बाहर बनाया और उस पर सभी लोग नहाते थे, irrespective of their caste religion, यानी कि बिना किसी जाति के, यानी कि सभी जाति के लोग, सभी जाति के धर्म जो है वो यहाँ पर, अ, आकर द-, द-, धर्म वाले लोग जो है वो यहाँ पर नहाते थे और ये सभी के साथ मिलकर जो है वो खाना खाते थे। और ये दिखाने के लिए, ये बताने के लिए कि कोई भी कास्ट रिलीजन जो है, यानी कि ये धार्मिक त-, तरीके से जो क्लासिफिकेशन ऑलरेडी हुआ था लोगों के बीच में और जो प्रताड़ित किया जाता था, एक्सप्लॉइट किया जाता था जो नीची जात के जो लोग हुआ करते थे, तो इन्होंने ये जो चीज़ें आ रही थी, इस प्रकार की जो प्रथा ट्रेडिशन चलती हुई आ रही थी, तो उसको ख़त्म करने के लिए इन्होंने इस प्रकार की एक्टिविटीज़ करना शुरू किया था। 1873 में इन्होंने सत्य शोधक समाज का फाउंडेशन किया था। ये वाला क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा गया है ऑलरेडी और फिर आ सकता है। सत्य शोधक समाज जो है उसका फाउंडेशन किसके द्वारा किया गया था? अगर क्वेश्चन आता है याद रखना आपको कि इसके फाउंडर जो थे वो ज्योतिराव फूले जी थे। सत्य शोधक समाज जो है गाइस, इसको society of seekers of truth के नाम से भी जाना जाता है। ये बेसिकली जो डिप्रेस्ड क्लास के जो लोग, यानी कि जो नीची जात के जो लोग हैं, तो उनके राइट्स को लेकर ये बनाया गया था ये सत्य शोधक समाज। और जो सिस्टम, जो कास्ट सिस्टम जो चल रहा था इंडिया के अंदर, तो उसको ख़त्म करने के लिए, एरेडिकेट करने के लिए ये चीज़ लाई गई थी। और लोगों के बीच में रैशनल थिंकिंग जो है वो डेवलप हो और रैशनल थिंकिंग को स्प्रेड करने के लिए सत्य शोधक समाज जो है वो फाउंड किया गया था। इनके और भी कुछ फेमस वर्क्स हैं, उनकी अगर बात करें, तृतीय रत्न 1855 का, गुलामगिरी 1873, शेटा राय चा आसुद, ये 1873, ये कुछ महाराष्ट्रियन नाम में हम लोग को देखने को मिल रहे हैं, या फिर इसको जो है वो कल्टीवेटर्स विपकॉट के नाम से भी जाना जाता है, राइट। इसके अलावा सत्य शोधक समाजोक्त, राइट, इसके सत्य शोधक समाजोक्त जोटकट मंगला मंगलाष्टक सर्व पूजा विधि, तो ये बेसिकली कुछ कुछ चीज़ें महाराष्ट्रियन में लिखी हुई हैं, क्योंकि ये मराठी थे, महाराष्ट्र में इनका बर्थ हुआ था। ये था गाइस, इससे इनसे रिलेटेड पूरी बात हमने करी और सिर्फ इतनी सी चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, इससे बाहर का एग्जामिनेशन में और कुछ नहीं पूछा जाएगा। अब पेपर टू से रिलेटेड टॉपिक्स को डिस्कस कर लेते हैं। पहली न्यूज़ में बात हो रही है मनोदर्पण इनिशिएटिव के बारे में, मनोदर्पण पहल के बारे में। देखिए, इस टॉपिक को हम लोगों ने पहले भी डिटेल में एक्सप्लेन किया हुआ है, डिस्कस किया हुआ है। हमने उस समय चर्चा करी थी कि यह इस प्रकार का एक इनिशिएटिव लॉन्च होने वाला है, आत्मनिर्भर भारत अभियान के अंडर ये लॉन्च होगा। इसमें हमने चर्चा करी थी कि जितने भी स्टूडेंट्स हैं, टीचर्स हैं या स्टूडेंट्स के जो पेरेंट्स हैं, जो कि अभी कोरोना वायरस के चलते उनको जो मेंटल हेल्थ का इशू हो रहा है या इमोशनल इशू हो रहा है या डिप्रेशन की स्टेट में जा रहे हैं, तो ये एक ऐसा इनिशिएटिव है जहां पर इनको साइको सोशल सपोर्ट जो है वो प्रोवाइड किया जाएगा, टीचर्स को, स्टूडेंट्स को और पेरेंट्स को। तो ये इस प्रकार का इनिशिएटिव था जिसको रिसेंटली लॉन्च किया गया है union human resource development minister के द्वारा। तो इसलिए टॉपिक अगेन न्यूज़ में आया था। हालांकि पहले भी चर्चा कर चुके हैं हम लोग इस टॉपिक की, I think जो मेरे रेगुलर व्यूअर्स हैं उनको याद आ गया होगा। तो याद रखिएगा, मनोदर्पण इनिशिएटिव जो है वो स्टूडेंट्स, टीचर्स और पेरेंट्स के साइको सोशल सपोर्ट को प्रोवाइड कराने का ये इनिशिएटिव, ये एक पहल हम लोग को देखने को मिल रही है, ठीक है। अब इस न्यूज़ की बात करें गाइस, तो देखिए आपको याद आ रहा होगा कि हम लोगों ने कुछ दिनों पहले डिस्कशन किया था कि ईरान और चाइना के रिलेशनशिप जो है वो काफ़ी बेटर होते जा रहे हैं और चाइना ने ईरान के ऊपर काफ़ी कुछ इन्वेस्टमेंट भी किया है, उसको लेकर चाइना और ईरान की पार्टनरशिप काफ़ी स्ट्रांग होती जा रही है। उस बीच हमने नोटिस किया था कि इंडिया का जो एमओयू साइन हुआ था 2016 में, जिसके तहत हम लोग चाबहार पोर्ट से, आप ये लोकेशन देखिए मैप में, ये चाबहार पोर्ट है, यहाँ से जो ये जहदान की जो आपको दिखाई दे रही है ये रेलवे लाइन है, कनेक्टिविटी आपको दिख रही है, तो इस रेलवे लाइन को इंडिया और ईरान साथ में मिलकर कंस्ट्रक्ट करेंगे। इसको लेकर ईरान ने कुछ बात नहीं कही थी, साइलेंट था ईरान इंडिया को लेकर। तो उस समय हम लोग को लग रहा था कि इंडिया और ईरान के रिलेशन जो है उसमें गैप हम लोग को नजर आ रहे हैं कि दूरी हम लोग को देखने को मिल रही है। तो ये इस प्रकार का एनालिसिस हमने किया था। अब देखिए अभी क्या हुआ है एट प्रेजेंट, इसका एक अपडेट है कि ईरान चाबहार ज़ाहेदान रेलवे प्रोजेक्ट जो है उसको लेकर ईरान के रेलवे मिनिस्टर ने कहा है कि इंडिया और ईरान साथ में मिलकर इस प्रोजेक्ट पर रेलवे लाइन कंस्ट्रक्ट करेंगे। अब देखिए, अब देखो क्या होता है कि ये सब डिप्लोमेटिक डील्स जो होती हैं, पॉलिसीज जो होती हैं, वो आपको कोई बताएगा नहीं, उसकी एनालिसिस आपको खुद को करनी पड़ती है। जैसे कि पिछली बार हमने करी थी कि दोनों के रिलेशन स्ट्रांग हो रहे थे और चाइना और ईरान दो, दोनों का ही कॉमन एनिमी यूएसए है, राइट। और इंडिया और यूएसए की पार्टनरशिप काफ़ी अच्छी होती है, हम लोग को देखने को मिलती है। और इंडिया और ईरान के रिलेशनशिप भी थोड़े, उसमें थोड़ा सा गैप हम लोग को नजर आया था क्योंकि यूएसए ने सैंक्शन लगा दिया था। तो उसको लेकर ईरान ने सोचा होगा पहले कि चाइना जो है उसका इन्वेस्टमेंट काफ़ी अच्छा ईरान के ऊपर आ रहा है, तो मैं क्यों इंडिया के साथ डील करूं, पार्टनरशिप करूं, क्योंकि चाइना और इंडिया की बनती नहीं है। और अगर चाइना का इंटरेस्ट ईरान पे दिखा रहा है चाइना, राइट, और कल को ईरान इंडिया के साथ अपना इंटरेस्ट लिंक करेगा, राइट, तो एक ट्रायंगल बनेगा और ट्रायंगल कोई पसंद नहीं करता। समझ रहे हो बातों को इस प्रकार की कि ईरान जो है वो अगर इंडिया के साथ डीलिंग करेगा और इंडिया और चाइना की जो है वो बनती नहीं है, मान लेते हैं चाइना जो है वो यहाँ पर आप जानते हो चाइना का, इंडिया और चाइना की बनती नहीं है, ठीक है। अब क्या होगा अगर चाइना इंटरेस्ट लगा रहा है ईरान के ऊपर और अगर कुछ भी रिलेशन इंडिया और ईरान का रहेगा तो ऑब्वियस सी बात है कि यहाँ पर इसका इंटरेस्ट जो होगा वो चाइना का ईरान की तरफ कम होता हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर पूरा गैप बना ही हुआ है ऑलरेडी। यहाँ पर हम लोग को कोई इंटरेस्ट नहीं देखने को मिलता इंडिया और चाइना के बीच में, और अभी इशू बॉर्डर्स के चले ही थे, आपको पता होगा। तो हमने इस प्रकार की एनालिसिस उस समय करी थी। बट अभी क्या हुआ, ईरान के रेलवे मिनिस्टर ने ये कह दिया है, कंफर्म कर दिया है कि ये रेलवे लाइन जो है वो कंस्ट्रक्ट करेगा ईरान इंडिया के साथ मिलकर ही, क्योंकि 2016 में उस, उसके साथ एक एमओयू हुआ था। अब ये जो बाजी पलटी कैसे, तो देखो गाइस अभी क्या होता, ताव ताव में आके ईरान ने जो है वो ये मतलब इंडिया के खिलाफ जा रहा था ईरान ताव ताव में आके, यानी कि ये मैसेज शो कर रहा था इंडिया को कि नहीं मेरे तो रिलेशन चाइना के साथ मस्त हो रहा है और मैं अब चाइना के साथ घूमूंगा, मुझे इंडिया से कोई मतलब नहीं है कि नहीं। बात वही हो गई कि ईरान के पास जैसे ही ये नया नया उसके पास रिलेशनशिप डेवलप हुई, इन्वेस्टमेंट की बातचीत हुई, तो उसके माइंड में डोपामीन रिलीज होना शुरू हो गया, खुशी होने लगा वो उसका माइंड कि अरे वाह यार, अरे वाह यार। तो उसने ताव ताव में आकर इस प्रकार के मतलब मैसेज देना शुरू किया इनडायरेक्टली इंडिया को कि अब इंडिया और ईरान की दूरियां बढ़ रही है। फिर बाद में क्या हुआ, एक्सपर्ट्स की मीटिंग हुई होगी, एक्सपर्ट्स की मीटिंग में यह निर्णय निकला होगा कि नहीं यार इंडिया जो है वो डेवलपिंग स्टेज पर है, काफ़ी अच्छी, और आने वाला फ्यूचर इंडिया का काफ़ी अच्छा है। और इंटरनेशनली अगर बात करें तो इंडिया के रिलेशन काफ़ी सारे कंट्रीज़ के साथ हैं, राइट, सुपर पावर कंट्रीज़ के साथ भी और डेवलपिंग कंट्रीज़ के साथ भी, और हर प्रकार की कंट्रीज़ के साथ इंडिया के रिलेशन काफ़ी अच्छे हैं। तो इंटरनेशनल फोरम में इंडिया के सपोर्टर्स काफ़ी ज़्यादा हैं। और अगर ईरान इंडिया के साथ गैप बना लेता है और कल को ईरान किसी मुसीबत में पड़ गया तो बड़ी मुसीबत हो जाएगी ईरान को इंटरनेशनल फोरम में, क्योंकि उसको फिर जस्टिफिकेशन मिलेगा नहीं, क्योंकि इंडिया उसका कोई सपोर्ट नहीं करेगा। और अगर इंडिया ईरान के साथ किसी मुद्दे में, किसी मामले में खड़ा भी हो जाता है तो एटलीस्ट ईरान को कुछ ना कुछ सपोर्ट तो मिलेगा। तो ये इस प्रकार की जो डिप्लोमेटिक डीलिंग्स होती है, कहीं आपको नहीं पढ़ाई जाएगी ना बताई जाएगी, ये सब चीज़ें जो होती है वो आपको खुद को एनालाइज करनी पड़ती है, राइट। जैसे कल को आप I P S, I A S बनोगे, कुछ बड़ा मुद्दा होता है, क्राइम होता है, तो उस जगह पर जाकर आप पूरी एनालाइज करोगे ना, पूरी पिक्चर बनाओगे अपने माइंड में कि यार ये क्राइम हुआ तो कैसे हुआ। जैसे आपने कई सारी मूवी में देखा होगा, जो ऑफिसर्स होते हैं वो एंटर करते हैं क्राइम रूम में, उनके दिमाग में पिक्चर बनती जाती है कि अच्छा ऐसा हुआ होगा, वैसा हुआ होगा, ये वो। तो इस प्रकार की भी थिंकिंग आपको डेवलप करते रहनी चाहिए कि कुछ, कुछ मुद्दा आया जिसके बारे में बैकग्राउंड उसका हिडन है, बट वो बैकग्राउंड की जो लाइन होती है वो आपको बनानी है और या बनानी आनी चाहिए, राइट। बहुत सारी चीज़ों को लिंक करते हुए। और लिंक कैसे करेंगे हम, जब हम लोग को हिस्ट्री पता होगी, थोड़ा बहुत आइडिया होगा कि पास्ट में रिलेशंस कैसे रहे हैं, उस चीज़ को देखकर। तो ईरान के एक्सपर्ट्स ने भी यही देखा कि चाइना के जो रिलेशंस हैं वो सिर्फ अपने इंटरेस्ट के ऊपर रिलेशन उसके बेस्ड होते हैं कि जहां चाइना को फायदा है वहां चाइना हाथ बढ़ाता है, जहां नुकसान है वहां, अ, ह-, पीछे मुड़ जाता है, हट जाता है। तो ये वाली जो पॉलिसी के बारे में ईरान को पता लगा कि हाँ यार चाइना की इस प्रकार की पॉलिसी होती है, दोगलाबाजी है चाइना की, तो क्यों हम चाइना के साथ जाएं, राइट। या फिर क्यों हम लोग चाइना के चक्कर में हमारा डोपामीन इतना रिलीज हो गया, हैप्पी हार्मोन इतना रिलीज हो गया, तो उस वजह से क्यों हम लोग इंडिया के साथ रिलेशनशिप को, अ, मतलब दूरी बनाएं, गैप करें, समझ रहे हो बातों को। तो ये चीज़ें जो है वो आपको इस प्रकार से एनालिसिस करनी है। अब यहाँ पर बात हो रही है एनएफआरए के बारे में, नेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग अथॉरिटी के बारे में। ऑडिट रेगुलेटर एनएफआरए जो है गाइस, तो इसने अभी रिसेंटली टेक्निकल एडवाइजरी कमेटी जो है वो कॉन्स्टिट्यूट करी है, एस्टैब्लिश करी है। आर नारायण स्वामी जो प्रोफेसर हैं Indian Institute of Management Bengaluru के, तो उनकी चेयरमैनशिप के अंडर ये टेक्निकल एडवाइजरी कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की गई है। इस कमेटी में सात मेंबर्स होंगे। इस कमेटी के फंक्शंस जो होंगे गाइस, तो इसका फंक्शन ये है कि एनएफआरए की जो एग्जीक्यूटिव बॉडी है तो उसको एडवाइस देना। किस मुद्दों में एडवाइस देना? अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स और अकाउंटिंग, सॉरी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स और ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स के ऊपर, राइट, ऐसे मुद्दों के ऊपर। तो अभी देखो मुझे पता है कि आपको बहुत सारी चीज़ें अभी ऊपर से चली गई होगी, तो डोंट वरी अबाउट इट। अभी सिर्फ एक चीज़ हमने देखी कि मोटे मोटे तौर पर आपको समझ में आ गया कि एनएफआरए जो है उसने एक बॉडी बनाई है, एक टेक्निकल एडवाइजरी कमेटी डेवलप करी है, एस्टेब्लिश करी है, राइट। और इस कमेटी का काम क्या होगा? अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स और ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स के ऊपर एडवाइस देना, जो है, एग्जीक्यूटिव बॉडी जो है एनएफआरए की उसको। तो देखो एक चीज़ तो आपको क्लियर हो रही है कि अकाउंटिंग की बात हो रही है, राइट, या फिर ऑडिटिंग की बात हो रही है यहाँ पर। और एनएफआरए क्या है इसको अगर हम लोग एक बार समझ लेते हैं तो हमें और चीज़ें जो है वो बेटर तरीके से क्लियर हो जाएगी। नेशनल फाइनेंसिंग रिपोर्टिंग अथॉरिटी, इसको बनाया गया था, एस्टैब्लिश किया गया था 2018 में। कंपनीज एक्ट 2013 के सेक्शन 132 क्लॉज 1 के अंडर ये हम लोग को देखने को मिली थी।
मेन पर्पस क्या हो रहा था गाइस उस समय कि अकाउंटिंग स्कैम्स बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहे थे। अकाउंटिंग स्कैम्स यानी कि जैसे कि ऑडिटिंग होती है, ठीक है। अब कोई कंपनी है, किसी कंपनी का कॉर्पोरेट टैक्स है, उसको टैक्स जो है वो भरना है, यानी कि कंपनी को कंप्लायंस जो है वो अपने क्लियर करना है, या जो रिटर्न जो फाइल होती है ना, कंप्लायंस फाइल जो रिटर्न करती है कंपनी, रिटर्न फाइल करती है, जिसको आप, आपने सुना होगा, आपके जो भी फ्रेंड्स वगैरह होंगे अगर वो कंपनी सेक्रेटरी की तैयारी कर रहे हैं या फिर चार्टर्ड अकाउंट अकाउंटेंसी की तैयारी कर रहे हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट बनने के लिए, तो आपको पता होगा, उनकी मुँह से आपने कई बार सुना होगा कि कंपनी जो है वो रिटर्न फाइल कर रही है, या फिर आपने जनरली देखा होगा जो रिटर्न फाइल बोलते हैं ना, जैसे इनकम टैक्स रिटर्न हम लोग फाइल करते हैं, वैसे ही कंपनी के भी रिटर्न होते हैं। कंपनी क्या करती है, अपने कंप्लाइंस फाइल करती है, राइट, रजिस्ट्रार को, और वो सब टैक्सेस वगैरह होते हैं तो उसको अपने पूरे ट्रांजेक्शन वगैरह जो है वो दिखाने पड़ते हैं, मेंशन करने पड़ते हैं, राइट। तो ये ये सब जो पूरी चीज़ें होती हैं इसको लेकर एक अकाउंटिंग स्कैम काफ़ी ज़्यादा चल रहा था। इसमें क्या हो रहा था कि रजिस्ट्रार को कुछ घूस वगैरह दे दी और उसके बाद जो है वो कंपनी के जो कॉर्पोरेट टैक्स वगैरह जो थे उसको हिडन कर देते थे, रिड्यूस कर देते थे। तो एक प्रकार से टैक्स इवेजन वाली चीज़ें भी सामने आई थी। इसके अलावा कंपनी के काफ़ी सारे घोटाले जो थे उसको नज़रअंदाज किया गया था। तो ऐसी जब चीज़ें सामने आ रही थी तो उस समय ज़रूरत पड़ी कि एक N F R A, national financial reporting authority होनी चाहिए, जो कि जितने भी ऑडिटिंग यानी कि जितनी भी कंपनीज वगैरह, बड़ी बड़ी कंपनी, छोटी कंपनी नहीं, ये काम करती है, जो जो कंपनी जो होती है जो कि 500 करोड़ 1000 करोड़ से ऊपर उनका एनुअल टर्म टर्नओवर होता है और 500 करोड़ की जिनकी पेड अप कैपिटल होती है, तो उससे ऊपर की यानी कि 500 करोड़ की जिस कंपनी की पेड अप कैपिटल है या फिर जिसका एनुअल टर्नओवर 1000 करोड़ से ऊपर का है, तो उसको इन्वेस्टिगेट करने का काम जो होता है वो एनएफआरए का होता है। उसकी ऑडिटिंग चेक करती है, ये चेक करती है कि उनके जो ट्रांजेक्शन हैं वो प्रॉपर है कि नहीं, कहीं कुछ घोटाला तो नहीं हो रहा, उनने जो रिटर्न फाइल किए हैं यानी कि जो कंप्लायंस जो उन्होंने फाइल किए हुए हैं तो वो क्या सही है कि गलत है, तो उसके ऊपर पूरी कार्रवाई, पूरी इन्वेस्टिगेशन इस बॉडी के तहत करी जाती है, हम लोग को देखने को मिलती है, ठीक है। इवन ये जो ICAI, institute of chartered accountants of India जो है, उसके जो मेंबर्स जो होते हैं उनकी भी बेसिकली ये अकाउंटिंग कंडक्ट करती है, मतलब इन द सेंस कि उनके मेंबर्स जो हैं उन्होंने जिस प्रकार से जो कंपनीज की जो अकाउंटिंग करी हुई है, कंपनीज के जो मतलब जो ट्रांजैक्शंस वगैरह जो है उसको चेक करके उसको ऑडिटिंग करी है उसकी, तो उनका जो डेटा होता है उसको री-वेरीफाई किया जाता है एनएफआरए के द्वारा। समझ पा रहे होगे आप बात को कि पूरी ओवरऑल मामला जो है वो इससे रिलेटेड क्या है, मतलब किस चीज़ की बात हो रही है, तो आपको एक मोटे मोटे तौर पर आइडिया मिल ही गया होगा। और इसकी फंक्शंस और ड्यूटीज़ की बात करें, मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दिया कि जितने भी अकाउंटिंग और ऑडिटिंग पॉलिसीज जो होते हैं तो उसके स्टैंडर्ड्स वगैरह जो है ये रिकमेंड करती है कि इस प्रकार के स्टैंडर्ड्स जो है वो डेवलप होने चाहिए, राइट। यानी कि अगर आप इस प्रकार के स्टैंडर्ड्स को फॉलो करोगे, बनाओगे, तो बेहतर तरीके से बिना किसी घोटाले के या फिर बिना किसी इग्नोरेंस के जो है वो बेस्ट ट्रांसपेरेंट तरीके से अकाउंटिंग और ऑडिटिंग आपको देखने को मिलेगी। साथ ही साथ मॉनिटर करती है कि कंपनी जो है वो इनके स्टैंडर्ड्स को लागू कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, इस चीज़ को चेक किया जाता है। इसके अलावा जो सर्विस की क्वालिटी है उसको इंप्रूव करने के लिए भी ये मेजर्स वगैरह जो है रिकमेंड करती रहती है समय समय पर, राइट। तो ये चीज़ इससे रिलेटेड हम लोग को देखने को मिल रही है। और इस कंपनी के अंदर हम लोग को देखने को मिलता है कि मैक्सिमम इसके पंद्रह मेंबर्स होते हैं और इसके एक चेयरपर्सन होते हैं जिनको सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट किया जाता है, एनएफआरए के, ठीक है। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए इस बॉडी के बारे में। और अभी इन्होंने क्या किया है, इन्होंने एक टेक्निकल एडवाइजरी कमेटी जो है वो स्टैब्लिश करी, कॉन्स्टिट्यूट करी। और ये कमेटी क्या करेगी, इस कमेटी का मेजर काम क्या होगा, जो एग्जीक्यूटिव बॉडी है एनएफआरए की, तो उनको जितने भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स और ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स के जो मुद्दे हैं, इशूज हैं, तो उसके बारे में एग्जीक्यूटिव बॉडी को बताएगी और जो भी टेक्निकलिटी की जो प्रॉब्लम्स है उसको रिजॉल्व करेगी, टारगेट करेगी कि जो भी ऑडिटिंग होती है या फिर जो भी अकाउंटिंग होती है वो ट्रांसपेरेंट तरीके से हो और उसमें किसी भी प्रकार का लूप होल ना निकले, तो उसको लेकर ये बॉडी बनी गई है। बट आप, आपको जो है वो मेनली एनएफआरए के बारे में थोड़ा बहुत पता होना चाहिए डिटेल में, और सिर्फ इन जनरल पता होना चाहिए कि इसने एक बॉडी स्टैब्लिश करी है, कमेटी स्टैब्लिश करी है, टेक्निकली एडवाइजरी कमेटी, राइट, और ये इसके जो चेयरपर्सन है वो आर नारायण स्वामी हम लोग को देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक इसके बारे में। अब नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आगे बढ़ते हैं। एक एंटी टॉर्चर लॉ की आवश्यकता अभी उठ रही है। यहाँ पर अभी एट प्रेजेंट तमिलनाडु के अंदर एक इशू हम लोग को देखने को मिला था कि पुलिस के द्वारा जो है वो टॉर्चर किया गया था एक बाप और बेटे को, तो उसका एक मुद्दा था सामने आया था। तो उसको लेकर कंट्री के अंदर जो है वो एंटी टॉर्चर लॉ लाना चाहिए, एक एंटी टॉर्चर कानून लाना चाहिए कि, क्योंकि देखो पुलिस क्या करती है, इस टॉर्चर करती है। मैं इसके पीछे की आपको एक अपनी पर्सनल स्टोरी बताना चाहता हूँ जिससे कि आप चीज़ों को और अच्छे से रिलेट कर पाएँ। गाइस जब मैं सत्रह साल का था, I was in eleventh class, मैं इलेवेंथ क्लास में था उस समय, मुझे क्राइम ब्रांच उठा ले गई थी। एक्चुअली मैं वो मुद्दा क्या था मैं आपको डिटेल में नहीं बताऊंगा उतना, बट मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि कुछ मेरे दोस्तों ने कुछ बड़ी गलती करी और फंसा मुझे दिया था और मुझे क्राइम ब्रांच उठा के ले गई थी। मेरे पास क्राइम ब्रांच का कॉल आया था, ये फंस-, बोलते हुए कि जिससे कि मैं किसी अपनी फैमिली मेम्बर से कॉन्टैक्ट ना करूँ, ये बोलते हुए कि आपकी सिम जो है वो चोरी के मोबाइल में यूज़ की गई है, आप जो है वो हमसे आकर मिली है, हम साइबर सेल से बात कर रहे हैं। अब, अब मैंने तो ना आज तक कोई चोरी का मोबाइल और मैं तो इन सब चीज़ों से दूर दूर तक था, मैंने कोई नाता ही नहीं था मेरा इनसे। तो मैं गया, मैंने कहा हाँ सर मैं आता हूँ, और मैं पहुँचा वहाँ पे और मुझे एक, उन्होंने एक टॉकीज़ के पास बुलाया था, सरगम करके टॉकीज़ है हमारे यहीं पर, तो वहाँ पर बुलाया था। मैं अपने फ्रेंड के साथ गया, एक गाड़ी खड़ी हुई, बहुत ही फिल्मी सीन था वो, एक खाली जो जिप्सी जो होती है ना, जीप, जीप जो पुलिस वालों की जो, जो जीप होती है, वो खड़ी हुई वहाँ पर। और, अ, मु-, मतलब एक आदमी बाहर निकल के आया, मुझसे बोला कि क्यों तुम्हारा नाम कमलाक्ष है? मैंने कहा हाँ। और मुझे तीन चार लोगों ने पकड़ लिया कि जैसे कि मैं पता नहीं कौन टेररिस्ट हूँ, अपराधी हूँ, पता नहीं क्या हूँ, पकड़ लिया और मुझे अंदर गाड़ी में बैठा दिया। और फिर मुझे पूछने लगे कि और क्या है तुम्हारी जेब में, और इस प्रकार की बातें कि और क्या क्या है, कोई गन वन तो नहीं रखी है। मैंने कहा ये कैसी बात कर रहे हैं, क्या हो गया मेरे साथ? तो कोई कुछ समझ में नहीं आया कि यार ये क्या चल रहा है। फिर उन्होंने मुझे एक क्रा-, मतलब अब मैं ग्यारहवीं क्लास में था, मुझे क्या पता क्राइम ब्रांच क्राइम ब्रांच क्या होता है। अब उस समय तो उस एज में तो सिर्फ पुलिस के बारे में पता था कि हाँ यार पुलिस थाना होता है। उन्होंने एक, अ, जैसे एक छोटा सा ऑफिस टाइप का था, उसके सामने गाड़ी रोकी और मुझे उतारा। उतारने के बाद म-, मतलब उनको पता था कि यार मैं अट्ठारह साल के ऊपर का भी नहीं, भी नहीं हूँ, और पहले उनसे उनको पूछताछ करनी चाहिए थी, बट उन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया। मुझे अंदर ले गए। अब मुझे कोई आइडिया नहीं है, मुझे लग रहा था पता नहीं कौन से ऑफिस में लेकर आ गई है। अब उन्होंने बोला कि आओ बैठो, अब आपके सामने एक टेबल रखी है, एक चेयर रखी है, आप कहाँ पे बैठोगे?
आप चेयर पे ही बैठोगे ना, ऑब्वियस सी बात है। अब मैं चेयर पे बैठने के लिए जाने लगा, अब वो मुझे क्या पता कि उनके ऑफिशियल की चेयर या किसकी चेयर, उन्होंने बस मुझे बैठने के लिए बोला। अब जैसे ही मैं गया, अब सामने से पीछे एक ऑफिसर आया, वो सब जो है वो मतलब वर्दी में नहीं थे पुलिस वालों की, यानी वर्दी नहीं थी, यूनिफॉर्म नहीं थी उनकी, वो सिविल ड्रेस में थे। तो वहाँ पे मेरे पास आया वो और मुझे उन्होंने पीटना शुरू कर दिया कि ज़मीन में बैठ, ज़मीन में बैठ, इस टाइप से। और मैं आपको बता नहीं सकता, दो दिन तक हुआ था मेरे साथ टॉर्चर। उन्होंने रात में साढ़े नौ बजे मेरे घर वालों को फ़ोन लगवा दिया था कि ये कहलवा कर कि मैं फ्रेंड्स के यहाँ स्टडी कर रहा हूँ और आप लोग टेंशन मत लेना, मैं थोड़ा मतलब जो है वो कल आ जाऊँगा, अभी एक प्रोजेक्ट के ऊपर हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, तो इस टाइप से। तो उन्होंने बुलवा दिया। बट क्या हुआ था कि मैंने इस इशू के बारे में अपने कुछ फ्रेंड्स को बता दिया था कि यार ये ऐसा ऐसा मेरे पास फ़ोन आया है और मैं जा रहा हूँ यहाँ पे। तो जब मैं वापस नहीं आया तो उन लोगों ने मेरे फैमिली को बता दिया और लिटरली यानी कि उन लोगों ने भी दूसरे दिन ही बताया, यानी कि दूसरे दिन पूरा निकल चुका था, तीसरे दिन मॉर्निंग में बताया। और उन दो दिन तक आप यकीन नहीं मानोगे, जैसा आप टॉर्चर सोच भी नहीं सकते हो वैसा वैसा टॉर्चर मेरे साथ हुआ था। और जैसे हम लोग कहते हैं ना कि ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर किसी को भी अगर पुलिस पकड़ती है, कस्टडी में लेती है, तो उसको मैजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होता है। कुछ नहीं हुआ था। उस दिन समझ में आया कि यार ये फंडामेंटल राइट्स जो होते हैं वो रियलिटी में अगर किसी को ज्ञान नहीं है, नॉलेज नहीं है, तो वो एप्लीकेबल नहीं होते। और अगर बट देखो उसके बाद दो तीन दिन के बाद हालांकि ऑफिसर्स ने मुझसे सॉरी बोला था, बट मारा बहुत था यार। और उस समय मेरी बैक वैक तो बहुत मस्त थी, बढ़िया था मैं, उसमें मुझे कोई ऐसी फिजिकल इशू नहीं था जो अभी हो गया है, तो उस समय तो बढ़िया था मैं। और जो पीटा था उनने मैं बता नहीं सकता आपको, और वो लिटरली टॉर्चर था, पता है मुझे मारने के बाद मान के चलो आप कि रात में जो है वो मुझे स्केचेस दिखाते थे कि ये तेरा स्केच है क्या। अब इतनी मार खाने के बाद मैं बता रहा हूँ आपको कि उनके पास डंडे थे मोटे मोटे और पट्टे वगैरह थे उनके पास, और उससे उन्होंने मुझे, मुझे करीब डेढ़ सौ दो सौ डंडे तो मेरे पैर पे मारे थे। और उसके बाद तो मुझे सुन पड़ गया था पैर की, होश ही नहीं था यार ये क्या हो गया मेरे साथ। चलो एनीवेज मैं बस आपको बताना चाहता हूँ कि ऐसा रियलिटी में टॉर्चर होता है, पता है लिटरली। एंड बाद, बाद में दे टोल्ड मी सॉरी, और इवन एक दो ऑफिसर, ऑफिसर जो हैं वो आज भी मेरे साथ कनेक्टेड हैं, वो आज भी मतलब मुझे बुलाते हैं, मिलते हैं, बात करते हैं। बट उनको बाद में रियलाइज़ हो गया था कि यार मैंने कुछ नहीं किया था, दूसरों ने मुझे फंसा दिया था। फिर जब मेरे फादर वगैरह आए तो उन्होंने उनको जब एग्जैक्टली सिचुएशन पता लगी तो फिर वहाँ पे जो वरिष्ठ अधिकारी हैं, सीनियर ऑफिशियल्स हैं, जो मेरे पापा के फ्रेंड्स वगैरह हैं, तो उनसे कॉन्टैक्ट किया और फिर तुरंत जो है वो मुझे छुड़वाया वहाँ से। बट हालत बहुत ख़राब हो गई थी, पता है, बहुत ख़राब हो गई थी, मतलब आपको मैं बता नहीं सकता, पता है इतना मारा था उन लोगों ने। चलो एनीवेज ये पर्सनल चीज़ तो I don't think कि मुझे शेयर करनी चाहिए थी, बट मैंने सोचा कि आपको, आप civil services की तैयारी कर रहे हो तो you should मतलब एबल टू एनालाइज कि हाँ यार ये ग्राउंड रियलिटी में क्या क्या चीज़ होती है, क्योंकि जब तक आपको ग्राउंड रियलिटी के बारे में पता नहीं होगा तब तक आपकी, आपका मस्त आंसर नहीं बनेगा, राइट, तब तक वो फीलिंग्स आपके आंसर्स में नहीं आ पाएंगे। तो दैट्स वाई आई ट्राई कि मेरे स्टूडेंट्स जो है वो प्रॉपर तरीके से रियलिटी को जाने, क्योंकि बाकी लोग तो सिर्फ पढ़ते हैं और समझते हैं, बट जो, जो इंसान इमोशनली चीज़ों से अटैच होता है तो उसका आंसर में अलग ही बात होती है। चलो एनीवेज आगे की चर्चा करूंगा मैं आपके सामने एंटी टॉर्चर लॉ के बारे में। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि इंडिया में टॉर्चर की क्या स्थिति है, राइट। तो उसको लेकर अभी जो है वो और भी इशू एक डेवलप हुआ था सेम इसी प्रकार का, तो उसमें यही बात हो रही है, उठ रहा है मुद्दा कि एंटी टॉर्चर कानून लाना चाहिए जिससे कि पुलिस वाले जो है वो टॉर्चर ना करें, अत्याचार ना करें।
लोगों के ऊपर, चाहे वो कोई भी हो। आप जैसे मैं तो मैं तो क्रिमिनल भी नहीं था यार, मुझे इतना ढूंढ दिया उन लोगों ने, फिर सॉरी वॉरी बोल के भेज दिया। और मेरी इवन बाइक को भी तोड़ दिया था उनने यार, बहुत, मेरे पास पल्सर टू ट्वेंटी हुआ करती थी उस समय, उसकी बैंड बजाती थी इन लोगों ने, ये गाड़ी से भगा भगा के कूद जाते थे, वो खेल रहे थे मेरी गाड़ी से, तो उन्होंने मेरी प्रॉपर्टी भी डैमेज करी, मारा भी पीटा भी, अब क्या कर सकते हैं। फिर बाद में हालांकि क्लास ली थी थोड़ी बहुत, बट उन्होंने सॉरी बोल दिया तो और क्या करें, कि और क्या हो सकता है, कुछ नहीं हो सकता। चलो एनीवेज आगे की बात करेंगे। इस टॉर्चर जो है हमारे इंडियन पीनल कोड के अंदर डिफाइंड नहीं है, बट इसके अंदर हर्ट या फिर ग्रीवियस हर्ट की डेफिनेशन मौजूद है। और डेफिनेशन जो हर्ट की है गाइस, तो उसके अंदर मेंटल टॉर्चर मौजूद नहीं है, बट इंडियन कोर्ट्स ने ये चीज़ इंक्लूड की गई है कि किसी को मतलब साइकी टॉर्चर किया जा सकता है, यानी कि साइकोलॉजिकल टॉर्चर उसको किया जा सकता है। जैसे मुझे किया था, मुझे एक ऐसी चेयर पे उन्होंने बिठा दिया जिस चेयर का डंडा टूटा हुआ था एक, और बोलते गिरनी नहीं चाहिए चेयर, और मेरे सर पे ऊपर बुक्स रख दी थी। मतलब यानी कि चेयर जो है वो एक उसका वो टूटा हुआ है, बैलेंस नहीं है चेयर, सर पे बुक रखी हुई है और बोलते गिरनी नहीं चाहिए नहीं तो पिट हो गया। और एक छोटी सी स्टिक मेरे नाक पे कंटिन्यूसली मारे जा रहे थे वो, और बोल रहे थे कि बताओ बताओ तुमने किया क्या, तुमने किया। मैं बोल बोल के थक गया सर, मैंने नहीं किया। और इवन एक और चीज़ पता है सब, और हुआ ये इसलिए था क्योंकि मेरा जो दोस्त था वो एक्चुअल में जो फंस गया था, उन्होंने कुछ पैसे देके मुझे फंसवाने के लिए डीलिंग कर ली थी पुलिस वालों के साथ, तो ऐसा कुछ फंडामेंटल हुआ था, बाद में जाके पता लगा। उन्होंने उस दौरान जो है, मैं आपको बता रहा था कि जब वो मुझे स्टिक मार रहे थे और ये मतलब जो हरकतें जो मेरे साथ चल रही थी, तो मेंटली इतना टॉर्चर हो रहा था कि मुझे पड़ तो मेरी बॉडी पे रही थी, बट दिमाग में असर पड़ रहा था, टिंग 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 दिमाग कर रहा था मेरा। अब क्या बताएं यार, इस प्रकार की होती है चीज़ें पता लिटरली, और बहुत भयानक होती है। जो आप मूवी में देखते हो ना, वो तो कुछ भी नहीं है यार, रियलिटी में बहुत भयानक है। जब मैं सत्रह साल का जब था, एक मैंने आप कह सकते हो कि एक माइनर बच्चे के ऊपर उन्होंने ये कांड कर दिया, तो जो बड़े लोग हैं, मैंने तो सुना ये भी है कि नाखून जो होता है उसको पकड़ लेते हैं पेचकस से और खींच देते हैं, पेचकस नहीं प्लास बोलते हैं, वो होता है ना ऐसा, उससे खींच देते हैं। इसके अलावा देखो यहाँ पे साइकी टॉर्चर की बात करी गई कि साइकोलॉजिकल टॉर्चर कर सकते हैं। एनवायरमेंटल कोअर्शन, यानी कि उसको बंद कमरे में, अंधेरे कमरे में जो है वो रख सकते हैं, उसको इतनी बुरी तरह से थका दो उसके दिमाग को कि उसकी हालत खराब हो जाए। और, और मैं आपको बता रहा था कि मेरे, मेरे से उन्होंने एक टाइम का मारा मार के इतना मेरे दिमाग को वो ख़राब कर दिया था कि वो जो स्केच मुझे दिखाते थे मुझे लगता था ये मेरा ही स्केच है। मुझे बोलते थे ये तुम्हारा स्केच है, तो मैं बोलता हाँ मेरा स्केच है। और फिर एक टाइम ऐसा आया कि उन्होंने मुझसे चीटिंग करके एक ऐसे कागज़ पे मेरा दस्तखत और मेरे जो थंब प्रिंट है वो ले लिए, जिस पे उन्होंने खुद ही ने लिखा हुआ था पूरा कि यहाँ यहाँ पर ये वारदात मैंने करी हुई है, यानी कि वारदात किसी और ने करी और मेरे नाम पर ये लगा दिया पूरा पूरी चीज़ है। तो वो बहुत अखरा था मुझे कि यार ये सब क्या है यार। इसके अलावा देखो आगे की बात करें तो यहाँ पर और भी कुछ चीज़ें हैं, जैसे कि टॉर्चर इस प्रकार से करना। एक, एक और चीज़ इसमें आती है कि टॉर्चर सामने वाले को इस प्रकार से करो कि उसकी बॉडी में कोई निशान ना बन जाए। और उनके पास ऐसे डंडे और ऐसे वो रहते हैं, और डंडे मारने की भी उनकी टेक्निक इस प्रकार की होती है कि वो डंडा का निशान नहीं आना चाहिए, छपना नहीं चाहिए। मैं लिटरली बता रहा हूँ, पट्टे जो थे ना, पट्टे होता है उनके पास, एक सच बोल पट्टा लिखा रहता है उसके ऊपर, करीब डेढ़ सौ दो सौ पट्टे पड़े पैर में। उसके बाद भी जो है वो पैर में निशान नहीं आया, बट पैर सूज गए थे मेरे, बुरे बुरे वाले, खड़े होने की हालत नहीं थी यार, बहुत बहुत सा है यार, अब क्या बताएं।
तो वो तो एक टाइम था टाइम था, उसके बाद सीख मिली कि हाँ भैया कुछ ऐसे भी दोस्त होने, होते हैं जो फंसा देते हैं तो उनसे थोड़ा दूरी बना के रखो। आगे की बात करें गाइस तो देखो अगर कोई पुलिस वाला इस प्रकार की एक्टिविटी करता है तो उसको पनिशमेंट मिल, मिलेगी, ये चीज़ भी बात हुई है। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने तक या जो कस्टोडियल जो टॉर्चर के केसेस थे, जैसे कि अगर D K Basu versus state of West Bengal case, तो इसके अंदर भी कुछ गाइडलाइंस इशू करी थी कि अगर किसी जो है कोई कैदी है तो उसको अगर अरेस्ट करती है पुलिस, या फिर जैसे कि कोर्ट से उनको अगर कोई वो होता है ना, कोर्ट में भी आप जाते हैं तो कोर्ट से भी कस्टडी मांगी जाती है पुलिस के द्वारा, तो अगर ऐसा कुछ होता है तो ऐसा कोई क्रिमिनल है तो उसको आपको टॉर्चर नहीं करना है, और अगर टॉर्चर कर रहे हो तो कुछ गाइडलाइंस को आपको फॉलो करना है। इसके अलावा Nilabati Behera versus state of Orissa case, तो इसके अंदर भी ये सब चीज़ें हम लोग को देखने को मिली थी। और बाकी जिस, जिस, जिस प्रकार के आपने इश्यूज भी देखे होंगे कई बार कि कस्टडी में जो क्रिमिनल है उसकी मौत हो जाती थी, तो ऐसी अगर स्थिति होती है तो पुलिस वाले अगर गिल्टी कहलाते हैं, गिल्टी पाते हैं, तो पुलिस वालों को डेथ पेनाल्टी दी जाएगी। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर सामने आई। इसके अलावा कुछ लॉ कमीशन की बात करें गाइस, तो देखो टू सेवेंटी थर्ड रिपोर्ट जो लॉ कमीशन की सामने आई थी उसमें भी रिकमेंडेशन दिया गया था कि United Nation Convention against Torture and other cruel inhuman और डिग्रेडिंग ट्रीटमेंट, जिसको कैट के नाम से जाना जाता है, कन्वेंशन अगेंस्ट टॉर्चर, तो यूनाइटेड नेशन का ये एक बेसिकली एक कन्वेंशन है, एक एग्रीमेंट टाइप का है। तो इसको इंडिया ने साइन किया हुआ था, बट इंडिया ने इसको अभी तक लागू नहीं किया है। तो यहाँ पर रिकमेंडेशन ये आया था कि इसको लागू कर दिया जाए, क्योंकि इसके अंदर कुछ प्रोसीजर्स होते हैं, स्टैंडर्ड्स होते हैं जिनको फॉलो करना रहता है, और इसमें समय समय पर जो है वो रिपोर्ट्स वगैरह भी पब्लिश करनी पड़ती है। जैसे कि अगर कोई कंट्री है, अगर उसने इस कानून को जो है वो लागू कर लिया तो उसको कुछ सालों में, यानी कि जैसे लागू करने के एक साल के अंदर ही अंदर उसको अपनी रिपोर्ट जो है वो सबमिट करनी पड़ती है, राइट। और उसके बाद फिर हर चार सालों में उसको अपनी रिपोर्ट जो है वो सबमिट करनी पड़ती है। तो ऐसा कुछ है इसका फंडामेंटल कमेटी अगेंस्ट टॉर्चर का, जिसके बारे में आपको एक पता होना चाहिए। कुल मिला के आप मोटे मोटे तौर पर यह जानो कि इंटरनेशनल एक एग्रीमेंट है जिसके तहत ये टॉर्चर जो है वो ना हो पूरे दुनिया भर में क्रिमिनल्स के साथ, या फिर जैसे कि जो होते हैं ना, जो जो क्रिमिनल्स नहीं होते हैं, इनोसेंट होते हैं, जैसे कि मैं फंस गया था, तो वै, वैसी ही चीज़ है कि उनके साथ इस प्रकार का टॉर्चर कभी नहीं होना चाहिए। और लिटरली बता, जिस इंसान ने ये चीज़ सही है ना, उसके लिए टॉर्चर नहीं, उसके लिए ट्रॉमा है। और वो ट्रॉमा ऐसा है कि मैं अभी आपको बता रहा हूँ ना तो भी डर लगने लगता है कि यार क्या इस मतलब फेज से मैं गुजरा था। चलो एनीवेज ये वाली बात हुई इसके बारे में। एक और नई पर्सनल चीज़ मैंने आपको बताई अपने बारे में, कुछ समय समय पर मैं बताता रहता हूँ, जिससे कि आप, क्योंकि जो चीज़ मुझे पता है, जो चीज़ मैंने फील करी है या फिर किसी और ने फील करी है मेरे साथ वालों ने, तो उसके बारे में आपको इसलिए बताता हूँ टॉपिक से रिलेटेड कि आप एक इमोशनल अटैचमेंट आप में डेवलप। और जिन जिन बच्चों को ये सब चीज़ें नहीं पसंद यार, आपके पास रिमोट कंट्रोल है, आप आगे बढ़ा दो वीडियो को, कोई दिक्कत नहीं। अब पेपर टू से रिलेटेड इतने ही टॉपिक्स थे। Now we will move on to paper three. बात हो रही है रक्षसा के बारे में। रक्षसा जो होता है गाइस, उसको विशाल का है, कोई भी जायंट जो चीज़ होती है उसको रक्षसा के नाम से जाना जाता है, राइट। तो इसको ये हम लोग को जो देखने को मिल रहा है ये है बाथीनॉमस। आप देखो ये इस प्रकार की इसकी फोटो, ये स्पीसीज की, देखो दिख भी ये राक्षस की तरह आ रहा है, तो इसलिए शायद रक्षसास जो है वो राक्षस का से लेकर हम लोग को देखने को मिल रहा है, राइट। तो ये एक प्रकार का ऐसा कॉकरोच है जिसके चौदह पैर हैं और ये काफ़ी बड़ा आपको दिखाई दे रहा है। कॉकरोच की तरह ही हम लोग को देखने को मिलता है और काफ़ी खतरनाक दिख रहा है। और इंडियन ओशन के जो सी बेड है, यानी नीचे समुद्र के नीचे वाला जो एरिया है, वहाँ पर ये अभी रिसेंटली डिस्कवर किया गया है, राइट। और पहली बार इसको 2018 में स्पॉट किया गया था, देखा गया था। इसका नेम जो रखा गया है वो बैथीनॉमस रक्षसा के नाम से ये हम लोग को जाना जाता है, ठीक है। और सिंगापुर के रिसर्चर्स ने इसका नाम ये रखा हुआ था। सुपर जॉइंट बैथीनॉमस ये हम लोग को देखने को मिलता है। इसको कॉकरोच ऑफ द सी के नाम से भी जाना जाता है, समुद्र का कॉकरोच। इसके अलावा पहला सुपर जाइंट है ये आइसोपॉड स्पीसीज जो कि अभी रिसेंटली डिस्कवर हुई है ईस्टर्न इंडियन ओशन में। ये बतन नाम की एक जगह है, हम लोग को वेस्ट जावा इंडोनेशिया में देखने को मिलती है। आप देखो इसका मैप भी देख लो आप, ये बतन नाम की जो आपको जगह दिख रही है, ये इंडोनेशिया ग्रुप ऑफ आइलैंड्स आपको दिखाई दे रहे हैं। तो उसमें आप देखिए ये वेस्ट में आपको यहाँ पर देखने को मिली, जावा के पास आप देखेंगे तो, है ना। इसके अलावा बात करें, इसके चौदह पैर होते हैं, मैंने आपको बताया हुआ है। इसकी लेंथ की अगर बात करें तो 1.6 फीट यानी कि डेढ़ फीट से भी ज़्यादा ये बड़ा हम लोग को देखने को मिलता है लेंथ में, राइट। तो ये चीज़ इसकी पता लगी हम लोग को स्पीसीज़ की। और ये जो होते हैं गाइस, जैसे केकड़े होते हैं और लॉबस्टर श्रिम्स की अगर हम लोग बात करें, जैसे झींगे होते हैं, केकड़े होते हैं, या फिर वो अपने बिच्छू देखा होगा, तो उस टाइप के कुछ ये इस आ, हम लोग को आइसोपॉड्स देखने को मिलते हैं, राइट। और ये डेकापॉड्स के ऑर्डर से बिलोंग करते हैं। हालांकि इतना डिटेल में आपको नहीं आना है, और इतना बस आपको पता होना चाहिए कि पैसिफिक, अटलांटिक और इंडियन ओशन के जो कोल्ड डेप्थ है, यानी कि जो ठंडा एरिया नीचे समुद्र के नीचे एकदम, तो वहाँ पर ये ज़्यादा एक्टिव रहते हैं, पाए जाते हैं। और ये इनका जो जो सोलह जो सोलह या चौदह जो इनके पैर हैं, तो वो सी बेड के नीचे चलने के लिए ये यूज़ करते हैं, यानी कि समुद्र के नीचे जो रेत होती है ना, नीचे वाला जो एरिया जो होता है, तो उसमें चलने के लिए जो है वो इस पैरों का उपयोग करते हैं। एक लौता ऐसा मेंबर है ये आइसोपॉड स्पीसीज़ का, जो कि रक्षसास के साइज से भी ज़्यादा बढ़ गया है, क्योंकि रक्षसास की अगर हम लोग बात करें तो ये अभी हम लोग को जो देखने को मिल रहा है ये रक्षसास है, ठीक है। इससे भी बड़ा जो है एक हम लोग को देखने को मिलता है वो जिसका नाम जो है ये है बैथीनॉमस जाइजेंटियस। तो जाइजेंटियस नाम से ही सन में आ रहा है, है ना। और ये हम लोग को वेस्ट अटलांटिक ओशन के डीप वाटर्स में गहरीले जो जगह है, यानी गहरी जगह जो है वो अटलांटिक ओशन की, वहाँ पर पाया जाता है ये, ठीक है। तो इसके बारे में आपको जनरल नॉलेज होना चाहिए। और ये इसकी आप देखो, ये लोकेशन देख लो आप, जहाँ पर ये बटनम ऐसे करके पूछा जा सकता है, बटान कहाँ पर है, ठीक है। नेक्स्ट, रेज इनिशिएटिव, इसके बारे में पहले हम लोग ने पढ़ा हुआ है मैत्री प्रोग्राम के बारे में जो हम लोग पढ़ रहे थे। तो ये है क्या, तो रेज का पहले तो फुल फॉर्म जान लो, retrofit of air condition to improve indoor air quality for safety and efficiency. ये नेशनल प्रोग्राम है, रेज नेशनल प्रोग्राम जो कि लॉन्च किया गया है। ये जॉइंट इनिशिएटिव है एनर्जी एफिशिएंसी सर्विसेज लिमिटेड का और US United States Agency for International Development के मैत्री प्रोग्राम का। और मैत्री प्रोग्राम के बारे में पहले भी हम लोगों ने डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। तो यहाँ पर किसके ऊपर टारगेट किया जा रहा है गाइस, पुअर एयर क्वालिटी के ऊपर टारगेट किया जा रहा है। इंडिया के अंदर पुअर एयर एयर क्वालिटी आप जानते हैं, एयर क्वालिटी इंडिया की काफ़ी खराब है।
राइट। तो यहाँ पर टारगेट हो रहा है पुअर एयर क्वालिटी के ऊपर कि हम लोग को जो है वो हेल्दी एयर क्वालिटी या फिर एक अच्छी एयर क्वालिटी जो है, good air indoor air quality, वो जो है वो स्टैब्लिश करनी है। और टारगेट ये भी है कि इंडिया के जितने भी ऑफिसेज हैं, वर्क प्लेसेज हैं, वहाँ पर एयर कंडीशन कुछ इस प्रकार से फिट किए जाए कि वो एयर क्वालिटी भी जो है वो मेंटेन करके रखें उस एनवायरनमेंट की, उस जगह की। क्योंकि अगर एयर क्वालिटी एक पर्टिकुलर जगह की अगर मेंटेन रहेगी तो एक तो कंफर्टेबल रहेगा इंसान, ह्यूमन बॉडी कंफर्टेबल रहेगी, दूसरी बात प्रोडक्टिविटी उनकी डेवलप होगी, क्योंकि एयर क्वालिटी अच्छी रहेगी तो ऑब्वियस सी बात है कि उनके ब्रेन में जो है वो अच्छा ऑक्सीजन जाएगा और उनकी प्रोडक्टिविटी जो है वो मेंटेन रहेगी। जैसे कहते हैं ना कि स्टूडेंट्स को हमेशा समय समय पर पानी पीते रहना चाहिए, फ्रेश एयर जो है वो इनहेल करनी चाहिए, जो वो होते हैं ना आसन्स वगैरह योगा वगैरह के, मतलब वो जो सांस लेने के अनुलोम विलोम वाले टाइप के जो होते हैं कुछ कुछ, तो वो सब करते रहना चाहिए। जैसे कि क्या होता है, ब्रीदिंग जो एक्सरसाइज होती है सब, ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है ब्रेन में ऑक्सीजन पहुंचाने के लिए। तो ब्रेन में जब ऑक्सीजन जाएगा तो ब्रेन और आपका अच्छे से एक्टिवली काम करेगा। तो उसी को लेकर है ये, बेसिकली एयर क्वालिटी और एयर कंडीशनिंग को लेकर है, क्योंकि मैत्री जो प्रोग्राम है, market integration and transformation programme for energy efficiency, इसका टारगेट भी यही है। इन लोग कूलिंग के ऊपर टारगेट करते हैं कि जितनी भी बिल्डिंग्स बनी बने तो वो ऐसी बिल्डिंग्स बने जो, जो कि कूल रहें, यानी कि ठंडी रहें, और जो एयर कंडीशन है उसका कुछ इस प्रकार से इन्होंने डेवलप करने की कोशिश करते हैं कि वो कम से कम एनर्जी को कंज्यूम करे, कम से कम पावर को कंज्यूम करे और काफ़ी कम मात्रा में, लगभग ना के बराबर क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स को रिलीज करे, यानी कि एनवायरनमेंट जो है वो उसको डैमेज नहीं होना चाहिए। और जो आज की रेट में जो आवश्यकता है कूलिंग की, क्योंकि आप जानते हो टेम्परेचर बढ़ रहा है तो सभी को, क्योंकि पहले के समय पे आज से 20 साल पहले अगर आपको याद हो तो आप नहीं देखते होगे इतने एयर कंडीशंस वगैरह जितने फ्रीक्वेंटली आज की रेट में आप देखते हो, और जितने फ्रीक्वेंटली एयर कंडीशंस की जितनी आज की रेट में आवश्यकता होती है पहले नहीं हुआ करती थी, क्योंकि टेम्परेचर लेवल जो था पहले इतना नहीं था। बट आज की डेट में आप देख रहे हो जैसे जैसे अर्बनाइजेशन होता जा रहा है और जैसे जैसे एनवायरनमेंट डैमेज होता जा रहा है तो वैसे वैसे टेम्परेचर लेवल इंक्रीज होता जा रहा है, तो इसलिए ये सब चीज़ों की नीड पड़ रही है। अब नीड कर करके हम लोगों ने एनवायरनमेंट को और डैमेज करना शुरू कर दिया, तो इसलिए अब टारगेट ये है कि जो भी डैमेज हुआ है उसको रिकवर करने के लिए, और नीड्स तो फुलफिल करनी है ह्यूमन की, तो ऐसी एफिशिएंट तरीके से फुलफिल की जाए कि हर चीज़ जो है वो बैलेंस तरीके से चले, राइट। तो ये चीज़ था इससे रिलेटेड पूरा ओवरऑल मामला। अब बात हो रही है C H A D O X one N CoV nineteen, तो आपको समझ, समझ में आ ही रहा है कि कोरोना वायरस से रिलेटेड ये टॉपिक है। तो कोरोना वायरस की वैक्सीन अभी रिसेंटली बनाई गई है ब्रिटिश स्वीडिश कंपनी एस्ट्राजेनेका और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के द्वारा। लैंसेट की स्टडी के थ्रू पता लगा है कि इस वैक्सीन के अंदर एंटीबॉडीज को न्यूट्रलाइज करने के एजेंट्स शामिल हैं और साथ ही साथ ये इम्यून सिस्टम को बूस्ट कर सकती है। आपको पता है गाइस कि मैंने आपको पहले भी पढ़ाया हुआ है कि ह्यूमन की बॉडी में अगर कोई भी फॉरेन ऑब्जेक्ट आता है तो एंटीबॉडीज उस फॉरेन ऑब्जेक्ट पे अटैक करती है, बट कोरोना वायरस क्या करता है कि उस एंटीबॉडीज को ही जो है वो सुला देता है, यानी कि उस एंटीबॉडीज को इतना वीक कर देता है कि वो एंटीबॉडीज कोरोना वायरस के ऊपर हावी नहीं हो पाती। तो यहाँ पर टारगेट किया गया है इस वैक्सीन के अंदर कि एक ह्यूमन की जो एंटीबॉडीज हैं वो एकदम से बनना शुरू हो जाए, प्रोड्यूस होना शुरू हो जाए और एक ह्यूमन की इम्यून सिस्टम भी बूस्ट होने लगे, क्योंकि आपको पता है पूरा खेल होता है इम्यूनिटी का। एक इंसान की इम्यूनिटी अच्छी है तो उसको वायरस तोड़ नहीं सकता, बट इम्यूनिटी खराब है तो उसके लिए एक चैलेंजिंग सिचुएशन है, क्योंकि वो उसकी फिर कंडीशन काफ़ी सीवियर हो जाती है। तो ह्यूमन बीइंग की कंडीशन सीवियर ना हो, इसके लिए वैक्सीन उसकी इम्यून सिस्टम को भी बूस्ट कर देती है। इसमें टी सेल्स का रिस्पॉन्स जो है वो इंक्रीज होता है और साथ ही साथ एंटीबॉडीज का भी। और टी सेल के बारे में आपको याद होगा, हम लोगों ने पहले भी पढ़ा हुआ है, डिस्कस कराया हुआ मैंने आप लोग को कि कैसे मैंने वो डायग्राम क्लिप आर्ट दिखा के आपको पूरा करवाया था कि किस प्रकार से ये टी सेल अटैक करते हैं, आपको याद रहा होगा शायद। तो जो बच्चे नए जुड़े हैं पिछले महीनों के वीडियो देख लो आप, और अगर इस साल एग्जाम दे रहे हो या अगले साल भी इवन एग्जाम दे रहे हो तो 2021 के लिए तो आप लोग को जनवरी या अगर कोशिश करो तो आप 2019 के जून से जो है वो देखना शुरू कर दो वीडियोस, तो उससे क्या रहेगा 2021 के लिए काफ़ी हेल्प मिलेगी। क्योंकि अक्सर बच्चे मुझसे पूछते हैं कि सर 2021 के लिए कब से Current Affairs शुरू करें। तो वैसे तो अगर टाइम है आपके पास तो अभी और करना चाहते हो तो जून ट्वेंटी नाइन से नाइनटीन से Current Affairs कवर करना शुरू कर देना, और अगर नहीं तो जनवरी 2020 से तो ज़रूर कर लेना, ठीक है। इतना ज़रूरी हो जाता है क्योंकि आजकल बहुत आ, सिर्फ एक साल की न्यूज़ नहीं पूछी जा रही है एग्जाम में, डेढ़ दो साल की न्यूज़ आ रही है। तो 2019 से करो, जून से तो भी चलेगा। अब देखिए गाइस, ये बताया जा रहा है कि ये वैक्सीन जो है वो अभी इसका पहला क्लिनिकल क्लिनिकल ट्रायल शुरू हुआ है, तो उसमें ये सेफ बताई जा रही है, राइट। तो ये कुछ चीज़ें हैं, इसके बारे में एक पता होना चाहिए आपको। पैसेज एक्सरसाइज की बात हो रही है, पैसेक्स की यहाँ पर हम लोग बात करेंगे। इंडियन नेवल शिप है, उन्होंने पैसेज एक्सरसाइज कंडक्ट करी है यूनाइटेड स्टेट्स की नेवी के साथ। इसकी USS Nimitz carrier strike group इसका आया था और अंडमान एंड निकोबार आइलैंड पर ये एक्सरसाइज कंडक्ट हुई, राइट। पैसेक्स, पैसेक्स यानी कि पैसेज एक्सरसाइज। और ये अभी रिसेंटली क्या हुआ था गाइस कि लद्दाख में आपको पता है कि ऑलरेडी इंडिया चाइना का इशू चला था, उसको लेकर हम लोगों ने क्या किया, हमारी जो ओशियन है, इंडियन ओशन रीजन जो है हमारा, तो उस पर हम लोगों ने अपनी नेवी को तैनात कर दिया, जिससे कि चाइना बॉर्डर पर जो हरकत कर रही है वो नेवी यहाँ पर समुद्री एरिया पर ना कर सके। इसलिए हम लोगों ने ऑलरेडी पहले से एक्टिव कर दी थी हमारी नेवल फोर्सेस को, राइट। और उसके बाद फिर ये एक्सरसाइज कंडक्ट हुई, और यूएसए के साथ क्यों एक्सरसाइज कंडक्ट हुई आपको पता ही है कि कट्टर दुश्मन हो रहा है यूएसए चाइना का, राइट। और हमारी दोस्ती है यूएसए के साथ, तो हम लोग इस प्रकार की स्ट्रेटेजिक रिलेशंस जो है वो डेवलप करते हैं, क्योंकि ये सब जो चीज़ें होती हैं इंटरनेशनली, जो कंट्रीज़ के साथ जो रिलेशंस होते हैं, ये कोई ऐसी मतलब ये मान के चलो दूसरी कंट्री के साथ जो हम लोग रिलेशन कर रहे हैं ये परोपकारी रिलेशन नहीं होते। ऐसे नहीं होते कि हम आपकी मदद करेंगे और आपसे हमें कुछ नहीं चाहिए, जैसे वो सच्ची दोस्ती में होता है ना कि परोपकारी दोस्ती होती है, ऐसा नहीं होता इंटरनेशनली। इंटरनेशनली रिलेशन जो होते हैं वो इंटरेस्ट के ऊपर बेस्ड होते हैं। इवन फॉर यू ऑल्सो, कल को आप ऑफिसर बनेंगे तो आपको जिससे भी रिलेशन बनाना है अपने इंटरेस्ट के लिए बनाना है, ये बात याद रखना। अगर आप इंटरेस्ट के लिए रिलेशनशिप नहीं बना रहे हो तो फिर आप बेवकूफ़ी कर रहे हो बहुत बड़ी, क्योंकि पूरा गेम जो है वो इंटरेस्ट का है प्रोफेशनल करियर में। और पर्सनल करियर में तो मैं चाहूँगा कि यार जो आपके साथी हैं, दोस्त यार हैं, पर अच्छे लोग हैं आपके साथ जो जुड़े हुए हैं, तो उनके साथ कभी मतलबी रिलेशन मत बनाना, क्योंकि मतलबी रिलेशन बनाओगे तो फिर वो गलत बात हो जाएगी, फिर आपकी छवि जो होगी वो वैसी हो जाएगी। बट हाँ, प्रोफेशनल लाइफ में आपको थोड़ा सा अपने इंटरेस्ट को ध्यान में रखना जरूरी है, क्योंकि इंटरेस्ट को ध्यान में नहीं रखोगे तो बेवकूफ़ी कर जाओगे, कल को कोई मार के चला जाएगा, राइट। ये वाली चीज़ होती है। जैसे आप सोचो कि हाँ यार हम जो है वो टेररिस्ट के गढ़ में चले जाते हैं बिना बंदूक के, हम उसको समझाने की कोशिश करेंगे प्यार से मोहब्बत से, वो हमें हमें समझ जाएंगे। नहीं बॉस, वो गोली मार देंगे आपको। तो उससे बेटर है कि पहले ही जाओ तो पूरी स्ट्रेटेजी बना के जाओ, भले आप निहत्थे जा रहे हो तो आपके स्नाइपर्स आप, आपके उसमें रहें, मतलब आपको स्नाइपर्स जो है वो प्रोटेक्शन देकर चलें, समझ रहे हो। तो पूरी ऐसी आप लोग की वो होनी चाहिए। चलो एनीवेज, इस एक्सरसाइज जो, जो है इसकी अगर हम लोग बात करें तो चार फ्रंटलाइन नेवल शिप थी यहाँ पर, शिवालिक, सह्याद्री, कमोर्ता और राना। यूनाइटेड स्टेट्स की जो ये ग्रुप जो हम लोग को देखने को मिला था उसकी निमिट्स हम लोग को देखने को मिली थी और तीन और यूनाइटेड स्टेट्स की शिप यहाँ पर मौजूद थी ईस्टर्न इंडियन ओशियन में और अंडमान एंड निकोबार आइलैंड के पास ही हम लोग को देखने को मिली थी। इससे पहले 27 जून को हम लोगों ने जापान के साथ जो है ये सेम एक्सरसाइज जो है वो कंडक्ट करी थी पैसेक्स की, जिसमें हमारी आईएनएस राना और आईएनएस कुलिश मौजूद थी और ये भी एक्सरसाइज इंडियन ओशियन पे कंडक्ट हुई थी। इसके अलावा नेवी जो है गाइस, ये जो इंडियन ओशियन रीजन पर बहुत ही क्लोज वॉच यानी कि पैनी निगाहें रख रही है चाइनीज़ नेवल शिप्स के ऊपर कि कहीं भी चाइनीज़ नेवल शिप जो है वो अगर हमें, मतलब हमें, मतलब आंखों के सामने से एकदम से अंदर ना आ जाए वो, तो इसलिए हम लोग उस पर ऐसी पैनी, पैनी निगाहें रखे हुए हैं कि हल्का सा भी उसका कुछ मूवमेंट होता है तो हम लोग एक्टिव हो जाते हैं। तो ये कुछ चल रहा है अभी एट प्रेजेंट, राइट। इसके बाद अगर 2017 की बात करें, इससे पुरानी बात की, तो चाइना ने अपनी हमारे इंडियन ओशन रीजन को पूरी तरह से घेराबंदी करने के लिए या पूरी तरफ से इंडियन ओशन रीजन पर निगरानी रखने के लिए इसने अलग अलग जगह पर बेसेस भी बना रखे हैं। इवन आपको ये भी पता होगा कि श्रीलंका जो है उसके पास भी, अ, चाइना का बहुत ह्यूज इन्वेस्टमेंट हुआ है और बहुत सारी चीज़ें च-, अ, श्रीलंका के अंदर स्पेशली उसका जो पोर्ट एरिया है या कोस्टल एरिया है तो वो काफ़ी कुछ चीज़ें चाइना के कंट्रोल में है। तो ये वाली चीज़ भी हम लोग को थोड़ा सा कंसर्न में लेकर आती है। तो इस प्रकार से आपको इंटरनेशनल रिलेशंस समझना ज़रूरी है। और ये देखो आप यहाँ पर देखो आप ये हॉर्न ऑफ अफ्रीका आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पर गल्फ ऑफ एडन है और यहीं पे आप देखो दिजीबौती नाम की एक कंट्री आपको यहाँ पर दिखाई देगी, ठीक है। ये चीज़ है जिसकी, और यहाँ पर भी चाइना का बेस है एक, 2017 में उसने क्रिएट किया था। मेगा फूड पार्क के बारे में चर्चा करेंगे। Mega food park, Zoram mega food park, ये अभी मिजोरम में लॉन्च हुआ है। इससे करीब ढाई हजार, पच्चीस हजार फार्मर्स को बेनिफिट मिलेगा और पांच हजार जॉब्स इससे क्रिएट होंगी। पहला मेगा फूड पार्क है ये मिजोरम का, जो कि ऑपरेशनलाइज हो चुका है, यानी कि ऑपरेशन में हम लोग को देखने को मिल रहा है। मेगा फूड पार्क स्कीम की बात करें, पहले भी हालांकि चर्चा कर चुके हैं, फटाफट रिवाइज कर लो, या फिर जो नए बच्चे हैं पहली बार जुड़े हैं वो देख लो एक बार। तो इस स्कीम को गाइज इंप्लीमेंट किया गया है 2008 से, हम लोग को देखने को मिल रहा है। मेन मकसद ये है कि हम लोग टारगेट कर रहे हैं कि एक ऐसा हब बनाएं या फिर एक ऐसा, अ, मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डअप कर दें कि एक ही जगह पर किसान जो है वो अपना सामान बेच सकें, वहीं पर ही एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस को स्टोर किया जाए और यहाँ पर वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर ब-, बन, बन, बन रहा है और बन भी चुके हैं ऑलरेडी मेगा फूड पार्क्स में, जहाँ पर कोल्ड स्टोरेज वेयर हाउसेज हम लोगों ने रखे हुए हैं। जैसे कि कोल्ड स्टोरेज इसलिए रखे क्योंकि ये सब पेरिशेबल कमोडिटीज़ होती हैं, अगर इसको हम लोगों ने ख्याल नहीं रखा तो ये सड़ जाएंगी। जैसे आपके घर पे जब सब्जियां आती है तो आप तुरंत फ्रिज में रख देते हो ना, जैसे कि वो सड़े ना, अगर आप बाहर रख दोगे दो चार पाँच दिन में सड़ जाएंगी वो। तो इसलिए कोल्ड स्टोरेज होना ज़रूरी था, तो ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट किया जा रहा है। और ना ही सिर्फ इतना, वहाँ पर जैसे कि आप देखो कितना बड़ा ये इसका स्ट्रक्चर है, आप देखो कि स्ट्रक्चर कितना बड़ा है, हर एक चीज़ है यहाँ पर। एक जगह पे स्टोरेज हो रहा है, दूसरी जगह पर जो मतलब जो वेयर हाउस है उससे सामान निकाल कर जो है वो उसका शिपमेंट किया जा रहा है, यानी कि दूसरी अलग स्टेट्स वगैरह पहुंचाया जा रहा है, राइट। और एक जो है वो मतलब आसपास के जो क्षेत्र के जितने भी फार्मर्स हैं तो उनके एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस जो है वो खरीद खरीद कर या फिर स्टोर करने के पर्पज से यहाँ पर लाकर रखे जा रहे हैं, समझ रहे हो। इसके अलावा यहाँ पर प्रोसेसिंग यूनिट भी है। आपको याद होगा आत्म, आत्मनिर्भर भारत को जब हम लोग ने डिस्कस किया था, इकोनॉमिक स्टिमुलस पैकेज को डिस्कस किया था, तब हमने चर्चा करी थी कि हम लोग एक्सपोर्ट करेंगे, फूड प्रोसेसिंग बिजनेस को एनहेंस करेंगे, फूड प्रोसेसिंग में जो है वो ग्रोथ लेकर आएंगे। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पर जो पेरिशेबल कमोडिटीज है उसकी प्रोसेसिंग भी कर रहे हैं। जैसे कि एक टमाटर आ गए, टमाटर का सॉस बना दिया, राइट, ऐसी चीज़ें, समझ, यानी कि उसकी फुल प्रोसेसिंग करके उसको पैक करके पैक्ड फूड उसका बना के हम लोग अपने मार्केट्स में, डोमेस्टिक मार्केट में बेच रहे हैं। और टारगेट ये है कि हम लोग उसको ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट करें, राइट। तो ये पूरी चीज़ एक ही स्थान पर, एक ही जगह पर हर एक चीज़ होती है, इसको मेगा फूड पार्क जो है वो कहा जाता है, राइट। इसमें फार्मर्स, प्रोसेसर और रिटेलर्स, इन सबको एक साथ एक ही जगह पर लाया जाता है कि एक ही जगह पे फार्मर्स लाएं, अपना सामान बेच दें, एक ही जगह पर वहाँ पर प्रोसेसिंग हो, वही मैंने आपको बताया फूड प्रोसेसिंग बिजनेस के लिए हम लोग को काम करना है। और उसी जगह से जो पूरे प्रोडक्ट्स हैं वो चले जाएं, शिपमेंट हो जाए उस पूरे प्रोडक्ट्स का हमारे डोमेस्टिक मार्केट में और मतलब एक्सपोर्ट पर्पस के लिए भी, राइट। तो ये चीज़ है। और फूड वेस्टेज को हम लोग को रिड्यूस करना है। फूड वेस्टेज रिड्यूस कैसे होंगे? फूड प्रोसेसिंग से, क्योंकि पेरिशेबल कमोडिटीज है और इसी पर ज़्यादा हम लोग को फोकस देना है। जो सामान सड़ने वाला है, जो सामान बिक नहीं रहा है, तो उसको फटाक से प्रोसेस करके उसको पैक्ड फूड में डाल दो, राइट। उसकी पैकेजिंग कर दो इस प्रकार से कि जैसे कि टमाटर है, टमाटर भाई अब बिक गए, जिस डोमेस्टिक मार्केट चले गए, एक्सपोर्ट पर्पस के लिए चले गए, बट और भी बचे हुए हैं और वो सड़ रहे हैं, उसका क्या करें, फटाक से उसका जो है वो सॉस बना दो, राइट, बॉटल में डाल दो और उसको फिर एक्सपोर्ट करो या फिर डोमेस्टिक मार्केट में दो, समझ रहे हो, इस प्रकार की चीज़ें। इसमें फंडिंग जो दी जाएगी वो एक मेगा फूड पार्क के लिए पचास करोड़ रुपए फंडिंग दी जाएगी मैक्सिमम, और फिफ्टी परसेंट कॉन्ट्रीब्यूशन जो है ये टोटल प्रोजेक्ट का ये फंडिंग के तौर पर हम लोग को देखने को मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा अगर बात करें इसके ऑपरेशंस वगैरह की, तो क्लस्टर बेस्ड अप्रोच ये रखती है अपने साथ, यानी क्लस्टर बेस्ड यानी कि एक ही जगह पर सब कुछ हो रहा है, क्लस्टर बन गया एक, ठीक है। इसके अलावा इसमें हब और स्पोक मॉडल होता है। हब और स्पोक मॉडल यानी कि इस टाइप का, यानी कि स्पोक्स बने हुए हैं इस प्रकार के, हब और स्पोक मॉडल कि देखो मैंने भी आपको क्या बताया था कि फार्मर जो है वो अपना सामान यहाँ पर दे देगा, तो ये फार्मर का जो है ये हम लोग को देखने को मिल रहा है, ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट जो है फूड प्रोसेसिंग वाले का देखने को मिल रहा है, ठीक है। ये यहाँ पर पूरा सामान, यानी कि ये जो है मान के चलो मेगा फूड पार्क है, तो सब लोग यहाँ से कनेक्टेड है, तो दिस इज कॉल्ड कनेक्शन जो डेवलप होता है वो हब एंड स्पोक मॉडल के थ्रू हम लोग को देखने को मिलता है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट कर रहा है जो मैंने आपको बता दिया है, प्रोसेसिंग और स्टोरेज होगा जो कमोडिटीज़ है, एग्रीकल्चरल कमोडिटीज़ उसका, वो मैंने आपको बता दिया। और ये primary processing centre, collection centre और सेंट्रल प्रोसेसिंग सेंटर के थ्रू हम लोग को देखने को मिलेगा। तो इसके बारे में एक बस ओवरव्यू आपको पता होना चाहिए और आई थिंक कि आपको पूरी चीज़ दिमाग में बैठ गई है। और यही था हमारा आज का लास्ट टॉपिक। और आपको मैंने जितने भी टॉपिक्स पढ़ाए हैं अगर अच्छे से क्लियर हो गए हैं, दिमाग में बैठ गए हैं, तो आप मेरे इस लेक्चर को आपके किसी भी सोशल मीडिया अकाउंट पर शेयर कर दीजिएगा, लाइक का बटन हिट कर दीजिएगा और नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।
और कुछ जनरल स्टडीज़ के टॉपिक्स मैं आपको एज अ होमवर्क दे रहा हूँ जिनको आपको प्रिपेयर करना है। सबसे पहला टॉपिक है, एक शॉर्ट नोट आपको बनाना है 120 से लेकर 150 वर्ड में कि इंडिया और नॉन अलाइंग मूवमेंट के ऊपर। कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019, इसको आप पढ़ लीजिएगा। 2 अगस्त 2019 को इस बिल के बारे में मैंने आप लोग को ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है। इसके अलावा पोस्टल बैलेट्स क्या होते हैं, कुछ दिनों पहले आपको याद आ रहा है हमने चर्चा करी थी कि इलेक्शन कमीशन ने अनाउंस किया है कि जिन लोग की उम्र पैंसठ साल या उससे ऊपर की है तो उनके लिए पोस्टल बैलेट्स की फैसिलिटीज अवेलेबल करवाई जा रही है। बट इस मूव को जो है वो बंद कर दिया है, यानी कि इस मूव पर जो है वो वापसी ले ली है। यानी कि पहले इलेक्शन कमीशन ने बोला था कि हाँ ये इस पर फैसिलिटीज़ एक्सटेंड करेंगी, बट अब ये हट गई। यानी कि इनका कहना है कि अभी पैंसठ साल या उससे ऊपर की उम्र के लोगों को ये पोस्टल बैलेट की बैलेट की फैसिलिटी नहीं मिलेगी, क्योंकि उनके पास लॉजिस्टिक, लॉजिस्टिकल स्टाफ वगैरह मौजूद नहीं है, यानी कि सर्विसेज वगैरह उनके पास ऐसी मौजूद नहीं है। और साथ ही साथ उनको ये भी डर लग रहा है कि इससे जो है वो गलत वोट्स, फेक वोट जो है वो आ सकते हैं। तो ये बड़ी जो है वो कंडीशन, इसको ध्यान में रखते हुए इन्होंने ये वाली चीज़ जो है वो मना कर दी है। ठीक है, तो इसके बारे में मेरे ख्याल से पिछले हफ्ते ही हम लोगों ने डिस्कशन किया था, या जुलाई में ही हम लोगों ने इसका डिस्कशन किया था। ठीक है, पोस्टल बैलेट का तो ये क्या होता है इसके बारे में आप लिख, को लिख कर बताएं। तो ये तीन होमवर्क्स हैं, इनको आपको हैंड रिटन नोट्स में कवर करना है। आपके पास हाथ से लिखिएगा, हैंड रिटन पेपर पेन से लिखिएगा, और उसके बाद नीचे कमेंट बॉक्स पर लिख दीजिएगा सर होमवर्क डन, तो मुझे पता लग जाएगा आपने होमवर्क कंप्लीट कर लिया है। एंड ये हमारे कुछ नंबर्स हैं जिन पर आप कॉन्टैक्ट करके पेड कोर्सेज को खरीद सकते हैं। काफ़ी कम कीमत पर पेड कोर्सेज यहाँ पर हर प्रकार के अवेलेबल हैं। और ये हमारे फ्री स्टडी ग्रुप्स हैं जिनको आप ज्वाइन कर सकते हैं। और अब हम लोग मिलेंगे कल, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, tata.